एक नेक्स्ट बड़ी खबर आज जो देखने के लिए मिल रही है वो है टेक्सटाइल सेक्टर को PLI मिलने जा रहा है। दस हज़ार करोड़ रुपए की टेक्सटाइल मिनिस्टर ने कल घोषणा की और जो अब घोषणा है उसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ और हो गई है कि उन्होंने गारमेंट सेक्टर को और ऐड कर दिया। संतोष सर, आप कैसे देख रहे हैं गारमेंट कंपनी को, like AB fashion, Century textile, Gokaldas export, इन सभी कंपनियों पर कुछ असर पड़ सकता है क्या?
देखिए, सबसे पहली चीज़ है कि PLI देंगे मतलब आप नई फैक्ट्री, PLI हमेशा जो होती है कि नई फैसिलिटीज़ को जो ऐड करेंगे उनके लिए होता है। तो abfrl तो क्या मतलब इन-, इनके पास तो फ्रंट लाइन है, आ, काफ़ी जो है मार्केट है इनका उसका, और इसमें पैंटालून्स भी हैं।
हम्म
लेकिन अगर देखना चाहिए टेक्सटाइल कंपनियों को, और टेक्सटाइल कंपनियों में ऑलरेडी बहुत सारे कैपेक्स हो चुके हैं। आ, कौन सी कंपनी, क्योंकि सबसे बड़ी चीज़ है कि यूरोप और यूएस में जो, जो यहाँ से माल बिकता है वो काफ़ी कंपटीशन नहीं है। अगर वहाँ पर लेवल प्लेइंग फील्ड हो तब तो काफ़ी बड़ा ये बूस्ट हो सकता है। और काफ़ी बातचीत चल रही है यूरोप में और कह लें यूके में और यूएस में अगर हो जाए। इसमें सबसे बड़ा जो ट्रिगर हो सकता है और सबसे बड़ी बेनिफिशियरी हो सकती है वो गोकुलदास एक्सपोर्ट हो सकती है, क्योंकि अगर आपको ध्यान होगा तो बीच में इन्होंने कीनिया में कुछ जो है ऑपरेशंस किसी कंपनी के लिए थे जो दुबई हेडक्वार्टर है लेकिन उसकी फैक्ट्री कीनिया में है। और कीनिया से अगर आप देखें यूरोप भी जो है विदाउट ड्यूटी माल लेते हैं और यूएस भी लेता है। जैसे हमारे पड़ोसी देश बांग्लादेश है, वो हमसे काफ़ी एज है उनको, क्योंकि यूरोपियन जितने भी नेशंस हैं उनको प्रिविलेज देते हैं, तो इसलिए वहाँ का टेक्सटाइल इंडस्ट्री काफ़ी बढ़ चुका है। हमारे पास अगर इस तरह की कोई चीज़ नहीं है, अगर एफटीए के थ्रू अगर ये सारी चीज़ें होती हैं और फिर अगर एफटीए अगर मंजूर हो जाता है और उसके बाद, क्योंकि तब आपको कैपेसिटी चाहिए होगी ज़्यादा, और उस समय अगर PLI मिलता है तो फ्रूटफुल होगा। और मुझे लगता है कि जितना भी नाम लिए हैं आप उसमें से मुझे लगता है नितिन स्पिनर, वर्धमान टेक्सटाइल और गोकुलदास एक्सपोर्ट, KPR मिल, ये तमाम कंपनियां होंगी जो कि बेनिफिशियरी हो सकती हैं।
बिल्कुल, तो Nitin spinners, Gokaldas export और KPR मिल जैसी कंपनियां सर ने बताई हैं जिनको कि ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा अगर ये PLI स्कीम मिलती है और ये कंपनियां बेनिफिट उठाने की तरफ जाती हैं। तो हमारे खास सेगमेंट बाजार बोलता में बोलता है में इतना ही।